अस्सलाम वालेकुम। आज हम आपके लिए sabas best classes में एक बहुत ही ज़बरदस्त mandi लेकर आए हैं। ये leg mandi है, मीन्स बकरे की रान की mandi है, जो बहुत ज़्यादा मज़ेदार और आसान है। सबसे पहले हम mandi मसाला बनाते हैं, तो उसके लिए हम चार टीस्पून धनिया लेंगे और बारह से चौदह हरी इलायची ले लीजिए और छः से सात दालचीनी है यानी खलमी, और आधा टीस्पून लौंग, और ये रहा दो टीस्पून ज़ीरा और एक सूखा काला नींबू। अगर ये ना हो तो हम क्या लेना है वो मैं आपको बताती हूँ। तो देखिए, ये हमने बस एक इंच के उतना टुकड़ा पीसते वक्त डालना है, इससे ज़्यादा नहीं। और अब देखिए, हमने ये जो सारे मसाले हैं वो बहुत धीमी आंच पर भून कर निकाल लेना है। इसका कलर चेंज नहीं होना चाहिए, बस हमने धीमी आंच पर इसे भूनना है ताकि इस, इसके फ्लेवर्स आ जाएं और साथ ही इसे पीसने में आसानी हो जाए, बहुत आसानी से पाउडर बन जाए। मैं दालचीनी को तोड़ रही हूँ ताकि पीसने में आसानी हो, मिक्सर का ब्लेड ना टूटे, इसीलिए आप इसे तोड़ लीजिए। और इसमें मैंने पीसते वक्त सूखा थोड़ा सा नींबू भी डाला था और ये मसाला पीसकर तैयार है। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर एक रान का पीस है, बकरे की रान हमने ली है और इसे हम सबसे पहले धो लेंगे। धोने के बाद हम इसकी जो ऊपर की लेयर है वो इस तरह से कट कर लेंगे। आप चाहें तो ऊपर की लेयर रख सकते हैं और चाहें तो निकाल भी सकते हैं। बस एक तेज़ नोकदार चाकू चाहिए जिससे कि हमने ये ऊपर की लेयर निकाल लेनी है। आप चाहें तो इसे रख भी सकते हैं। और हमने देखिए इस तरह से तेज़ चाकू से सारे निकाल लेना है। तो अब हमारे पास ये रान तैयार है। तो ये देखिए सारी चीज़ें जो mandi के लिए लगेंगी। डेढ़ किलो चावल हैं, बासमती चावल, और एक कप घी है, और दो टेबलस्पून काली मिर्चें हैं, सात हरी इलायची और पाँच तेज़ पत्ते, एक सूखा नींबू है, और ये रही हाफ़ टी स्पून लौंग और चार नींबू।
एक टीस्पून वाइट पेपर पाउडर लेना है, अदरक लहसुन पेस्ट है, नमक लेंगे हम और ज़ाफ़रानी रंग, mandi मसाला जो मैंने अभी आपको पीस कर बताया था और कटी हुई प्याज, साथ ही पीली, लाल और हरी शिमला मिर्च, हरी मिर्चें, हरा धनिया और पुदीना। ये सारी चीज़ें हमें mandi बनाने के लिए लगेंगी। तो mandi बनाने के लिए हम सबसे पहले एक बड़े से बर्तन को चूल्हे पर रखते हैं। एक कप घी मैंने इसमें डाला और आधा कप तेल मैं इसमें डाल दूँगी, ठीक है। इसे गर्म होने दीजिए, फिर उसके बाद आप इसमें तेज़ पत्ते, लौंग, काली मिर्च और हरी इलायची डाल दीजिए। आप चाहें तो थोड़ी सी दालचीनी भी इसमें डाल सकते हैं। जो बघार का सामान मैंने बताया था वो सारा डालिए। फिर उसके बाद आपने इसमें प्याज डाल देनी है। मैंने यहाँ पर तीन प्याज को कट करके डाल दिया है। प्याज डालकर अच्छी तरह से फ्राई कीजिए। और देखिए ये जो लेग पीस है इसे हम इस तरह से कट कर रहे हैं, यानी रान जो है इस रान को हम इस तरह से कट करेंगे ताकि मसाले अंदर तक पहुँच पाएँ। देखिए प्याज फ्राई हो रही है, तभी हम इसमें ये रान डाल देंगे। ये रान इस तरह से फ्राई करने की वजह से सील हो जाएगी। देखिए अब मैं इसमें चार से पाँच टेबलस्पून अदरक लहसुन पेस्ट डाल दूँगी। रान को हाई फ्लेम पर आपने फ्राई करना है ताकि ये ऊपर से सील हो जाए। ये सील जब हो जाएगी तो बहुत जूसी बनेगी और ऊपर से थोड़ी सी क्रिस्प भी हो जाएगी। अब इसे हाई फ्लेम पर यानी तेज़ आंच पर हमने इसे फ्राई करना है। ये कट्स मारने की वजह से मसाले इसके अंदर तक पहुंच पाएंगे। और जब ये थोड़ी फ्राई हो जाएगी उसके बाद आप इसमें छः लीटर पानी डाल दीजिए। मैं यहाँ डेढ़ किलो चावल ले रही हूँ, लेकिन मैं इसमें छः लीटर पानी इसलिए डालूँगी क्योंकि हमें रान को दो घंटे तक पकाना है ताकि ये अच्छी तरह से गल जाए। तब तक इसमें का जो पानी है वो थोड़ा सा इवापोरेट हो जाएगा, यानी कम हो जाएगा। अब हम इसमें चार टेबलस्पून नमक डालेंगे और नमक डालकर इसमें हम तीन टेबलस्पून mandi मसाला डालेंगे। वही mandi मसाला जो मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था, वो तीन टेबलस्पून mandi मसाला मैंने इसमें ऐड किया। अच्छी तरह से इसे मिक्स कीजिए। अभी मैं इसे हाई फ्लेम पर पका रही हूँ, उसके बाद हम इसे लो फ्लेम पर पकाएंगे। तो देखिए हाई फ्लेम पर ये उबल रहा है और जब ये इस तरह से उबलने लगेगा तब आपने इस, इसकी आंच धीमी कर देनी है और धीमी करके हम इसे दो घंटे पकाएंगे। लेकिन मैं अब इसमें हाफ टी स्पून ज़ाफ़रान डाल रही हूँ। ये ज़ाफ़रान डालना ऑप्शनल है, आप चाहें तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। अब इसे ढाँकिए और दो घंटे तक धीमी आंच पर इसे पकाइए। देखिए आंच धीमी है, हम धीमी आंच पर इसे पका रहे हैं। यहाँ पर हमने देखिए डेढ़ किलो चावल लिए, ये बासमती चावल है। इसे आप धो लीजिए और धोकर आप इसे दो घंटे के लिए, यानी जब तक कि रान गलती है तब तक कि आप इसे भीगने के लिए रख दीजिए।
तो मैं इसे धो लूँगी। और देखिए मैं इसमें 300 ग्राम गोश्त डाल रही हूँ। ये बकरे का गोश्त मैंने इसमें ऐड किया, यानी एक घंटा होने के बाद हम एक एक घंटे बाद इसमें 300 ग्राम बकरे का गोश्त डालेंगे, दो सूखे नींबू डालेंगे और उसके बाद 14 से 15 हरी मिर्चें डाल दीजिए। हरी मिर्चों को मैंने थोड़ा सा चीर लिया है, अगर आपको तीखा नहीं चाहिए तो हरी मिर्चों को ना चीरिए। अब देखिए धीमी आंच पर हम फिर से इसे एक घंटे के लिए पकाएंगे ताकि गोश्त भी गल जाए और रान भी अच्छी तरह से गल जाए। अगर सूखा नींबू नहीं है आपके पास तो आप क्या करें, फ्रेश नींबू लें और फ्रेश नींबू को सिर्फ ऊपर का छिलका ग्रेट कर लें, अंदर का वाइट हिस्सा ना ग्रेट करें, बस ऊपर का येलो छिलका जो होता है, येलो कलर का जो छिलका होता है वही आप ग्रेट कर लें, तो इससे भी वही मज़ा आएगा। तो देखिए दो घंटे बाद ये रान बहुत अच्छी तरह से गल गई है। अब हम इसे निकाल लेंगे। इसे अच्छी तरह से निकाल लीजिए और साथ ही हमने गोश्त भी निकाल लेना है। देखिए रान कितनी अच्छी तरह से गल गई है ये, और ये गोश्त को एक घंटा लगेगा, इसीलिए हमने इसे एक घंटे बाद डाला था। और ये चावल भी भीग गए हैं अच्छी तरह से, और ये भीगे हुए हुए चावल अब हम इस सूप में ऐड कर देंगे। हाँ, लेकिन जब हम चावल ऐड कर रहे हैं तो आंच को तेज़ रखिए। बहुत लोग मुझसे कहते हैं कि जब आपके चावल बहुत खिले खिले बनते हैं, आप किस तरह कौन से चावल यूज़ करते हैं, तो मैं आपको बताती हूँ। तो देखिए चार नींबू का रस हमने इसमें ऐड किया और साथ ही हम इसमें येलो शिमला मिर्च, रेड शिमला मिर्च और हरी शिमला मिर्च हम डाल देंगे, यानी ग्रीन शिमला मिर्च भी मैंने इसमें ऐड कर दी। देखिए कितना प्यारा कलर लग रहा है और बहुत ज़्यादा मज़ेदार mandi है ये, क्योंकि इसमें जो गोश्त है उसके सारे जूसेस हैं। अब देखिए इसमें हमने दो टेबलस्पून mandi मसाला फिर से ऐड किया और फिर वन टेबलस्पून हमने इसमें वाइट पेपर पाउडर ऐड किया और सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कीजिए और फिर इसे तेज़ आंच पर पकाइए। हाँ, चावल पकाते वक्त उसका जो टेम्परेचर होता है और उसकी उस, उसका जो भीगने का टाइम होता है वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है, उसका ख़ास तौर पर ध्यान रखिए। तो देखिए हमने इसे तेज़ आंच पर पका लेना है। जैसे ही हम चावल डालेंगे आंच को तेज़ करेंगे और तेज़ आंच पर पका लेंगे। फिर उसके बाद हम इसमें जो बची हुई शिमला मिर्च थी वो भी मैंने इसमें डाली, हरा धनिया, पुदीना और डाल दिया मैंने, और साथ ही हमने इसमें थोड़ी सी हरी मिर्च भी डाली और इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। हरी मिर्च mandi में डालना ऑप्शनल है, लेकिन हमारी जो टेस्ट बड्स है उसके हिसाब से मैंने इसमें हरी मिर्च ऐड की है।
तो हमने देखिए इसे पानी सूखने तक पकाना है। जब पानी सूख जाएगा तब हम इसमें थोड़ा सा ज़ाफ़रानी रंग पानी में मिक्स करके डालेंगे या फिर हम इसमें इसमें जो दूध है यानी दूध, आधा कप दूध में ज़ाफ़रानी रंग मिक्स करके डालेंगे। और अब आंच को धीमा कीजिए और ढक्कन ढक कर इसे 15 से 20 मिनट धीमी आंच पर पकाइए। मैं यहाँ कोयलों पर इसे 15 से 20 मिनट पकाऊंगी। 15 से 20 मिनट बाद ये बेहतरीन दम हो जाएगी, यानी हम इसे दम दे रहे हैं 15 से 20 मिनट के लिए। तो देखिए हमने जब 15-20 मिनट बाद जब ढक्कन खोला तो एक बहुत ही ज़बरदस्त खुशबू और बेहतरीन mandi के जो चावल हैं यानी mandi राइस है वो तैयार हैं। देखिए कितने खिले खिले हैं, मैं आपको बताती हूँ, बिल्कुल खिले खिले चावल हैं। देखा आपने, ज़बरदस्त चावल हमारे पास तैयार हैं। और अब हम मैरिनेट बनाते हैं तो जिसके लिए उसके लिए हम दो टेबलस्पून mandi मसाला लेंगे और एक टीस्पून लाल मिर्च पाउडर लेंगे और half teaspoon white pepper powder लेंगे और पाव टीस्पून हम लेंगे लाल रंग। ये लाल रंग डालना ऑप्शनल है, आप चाहें तो स्किप कर सकते हैं। और पाव कप इसमें हम विनेगर डालेंगे। सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कीजिए और उसके बाद इसमें दो टेबलस्पून ऑलिव ऑयल डाला मैंने। अगर आपके पास ऑलिव ऑयल नहीं है तो आप कोई भी ऑयल डाल दीजिए। देखिए यहाँ पर हमने जो रान गलाई थी उस रान पर हम ये सारा मसाला लगा देंगे और साथ ही गोश्त पर भी यानी गले हुए गोश्त पे भी हम मसाला लगा देंगे। अच्छी तरह से मसाला लगाइए और फिर इसे एक पाँच से दस मिनट इसी तरह से रहने दीजिए। उस पर मैं अब नमक डाल रही हूँ। आप चाहें तो पहले मसाले में भी नमक ऐड कर सकते हैं। मैंने इस पर नमक डाला थोड़ा सा। आप चाहें तो इसे आप फ्राई कर सकते हैं या फिर हम इसे कोयलों में इसे भून लेंगे।
इस तरह से आप सिल्वर फॉइल लीजिए, उसे अरेंज कीजिए और इस सिल्वर फॉइल में आपने ये रान रख देनी है और रान को रान को और गोश्त को अच्छी तरह से रैप कर लेना है, मीन्स अच्छी तरह से बांध लेना है, पैक कर लेना है। इसे अच्छी तरह से पैक कीजिए ताकि इसके अंदर के जो जूसेस हैं वो कोयले पर ना गिरें, तो इसीलिए हमने इसे अच्छी तरह से रैप कर लेना है, यानी बांध लेना है। ये रेसिपी अगर आपको पसंद आती है तो इसे लाइक कीजिए, वीडियो को अपने ग्रुप्स में शेयर कीजिए और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो सिर्फ एक बार सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन भी ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि मेरी रेसिपीज़ के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें और आप इन रेसिपीज़ का फ़ायदा उठाते रहें। तो देखिए इसे हमने अच्छी तरह से पैक कर लेना है। और हाँ, इंस्टाग्राम पर भी मुझे ज़रूर फॉलो कीजिए। देखिए अब ये बहुत अच्छी तरह से फ्राई हो गया है, ये सॉरी पैक हो गया है और हमने इसे पैक कर लिया। और घबराई नहीं, ये नहीं, मैं आपको इतना आसान तरीक़ा बता रही हूँ। अगर आप फ्लैट में रह रहे हैं तो भी आप ये कर सकते हैं, या फिर आपके पास जगह नहीं है तब भी आप इस तरह कर सकते हैं। तो देखिए ये मैंने, मेरे पास एक जो ख़राब कढ़ाई थी वो कढ़ाई ली और उस कढ़ाई में मैंने कोयले जला लिए और कोयले जलाकर मैं इसमें आ, मैं इसे इस तरह से रख रही हूँ, यानी रान को मैंने इस तरह रखा और ऊपर नीचे इसे मैं कोयलों से ढक दूँगी और ढकने के बाद हम इसे आधे से एक घंटे के लिए पका लेंगे। आधा घंटा एक साइड से और आधा घंटा दूसरी साइड से हम पका लेंगे। इसे आपने बहुत अच्छी तरह से पैक करना बहुत ज़रूरी है। अगर आप सिर्फ एक लेयर सिल्वर सिल्वर फॉइल की रखते हैं तो आपको कम टाइम के लिए पकाना होगा। मैंने इसमें चार पांच लेयर सिल्वर फॉइल की रखी है तो इसे मैं ज़्यादा देर तक पकाऊंगी। तो मैंने आधा घंटा एक साइड से और आधा घंटा दूसरी साइड से इसे पका लिया और फिर उसके बाद मैं इसे निकाल रही हूँ। निकालने के बाद आप देखिए कि इतनी ज़बरदस्त खुशबूदार रान हमारे पास तैयार हो जाएगी। देखिए ये एक्चुअली ऊपर से इस तरह सेकने की वजह से ऊपर से ये रोस्ट हो जाएगी और अंदर से बहुत जूसी और मज़ेदार स्मोकी फ्लेवर वाली रान हमारे पास बिल्कुल तैयार है। सिल्वर फॉइल को हटा लीजिए और देखिए ये कितनी ज़बरदस्त रान तैयार है। और उसी कोयलों में मैं ये थोड़ी सी मिर्चें भून रही हूँ। मैंने इस पर थोड़ा सा नमक लगाया और मैं इसे इस तरह से कोयलों पर भून रही हूँ। आप चाहें तो हाई फ्लेम पर तवे पर भी इसे भून सकते हैं। और अब ये रान को मैंने ये mandi राइस में रखा, ऊपर से ये मिर्चें डाली, ये मिर्चें भी बहुत ही अच्छी लगती हैं। और साथ ही हमने ये गोश्त डाला, जो गोश्त हमने साथ में गलाया था और रोस्ट किया था वो डाल दिया। और यहाँ पर हमने रखा है मेयोनीज़ और ये स्पेशल चटनी, और इस चटनी के साथ हम इसे सर्व करेंगे। देखिए ये कितने खिले खिले चावल बने हैं, देखा आपने कितनी ज़बरदस्त और mandi बनी है।
और ये गोश्त देखिए कितनी, कितना सही गला है, बहुत ही नर्म, हाथ से टूट रहा है। और यहाँ पर देखिए मैं इसके साथ जो सर्व कर रही हूँ बहुत ही शानदार mandi ki chutney है। देखिए कितनी लाल लाल है। हाँ, लेकिन हमने इसमें कोई कलर यूज़ नहीं किया है, ये कोई बिना कलर के हैं, लेकिन इतनी लाल चटनी है और बहुत ही ज़्यादा शानदार है। इस चटनी की रेसिपी भी मैं इंशाल्लाह जल्द ही अपलोड कर रही हूँ, आप इसे ज़रूर देखिए, बहुत ही ज़बरदस्त चटनी है। और उसके साथ हम सर्व कर रहे हैं ये मेयोनीज़। और देखिए ये mandi हमारी बिल्कुल तैयार है और ये mandi इस लाल चटनी के साथ तो बहुत ही शानदार लगती है, बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त चटनी लगती है। तो आप ये चटनी के साथ ये mandi ज़रूर बना कर देखिए और अपनी राय इस रेसिपी के बारे में ज़रूर लिखिए। इंशाल्लाह मैं फिर मिलूँगी एक नई और यूज़फुल रेसिपी के साथ। Thanks for watching sabas best classes.